वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। एक ऐसी फिल्म आ रही है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, क्योंकि तीन महीने पहले इसका नेम रिवील Teaser आया था और अभी इसके कैरेक्टर Hanumathu का रिवील Teaser आया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ साउथ के Pan India फिल्म Hanuman का। अब बहुत से लोग इसका प्रोनाउंसिएशन Hanuman कर रहे थे, पर हाल ही में आए Teaser लुक में अगर आप Hindi में इसका नाम पढ़े तो आपका डाउट खत्म हो जाएगा। It's Hanuman. तो बेसिकली इस Teaser का ज्यादा लोगों तक ना पहुंचने का रीजन ये है कि इसे किसी भी बड़े चैनल्स पर प्रमोट नहीं किया जा रहा। जब नेम रिवील हुआ था तो फिल्म के डायरेक्टर Prasanth Varma ने अपने ही यूट्यूब चैनल पर, जिसमें फिलहाल सिर्फ तेरह चौदह हजार कुछ सब्सक्राइबर्स है, वहां वो रिलीज किया था। और अभी जब इसका फर्स्ट Teaser लॉन्च हुआ है तो वो भी इस फिल्म के प्रोडक्शन हाउस के नए नवेले चैनल पर, जिस पर फिलहाल सिर्फ पांच छह हजार सब्सक्राइबर बने हैं, उस पर रिलीज किया गया, तो उसकी रीच भी ज्यादा नहीं हो पा रही है। But I guess and I wish के धीरे धीरे लोगों को इसके बारे में पता चले। अब बात करें इसके फर्स्ट एवर Teaser की, तो इस Teaser में रिवील किया गया है Hanuman Film के लीड कैरेक्टर Hanumathu को, जिसको प्ले किया है साउथ एक्टर Teja Sajja ने। अब जब मैं इसका Teaser देख रहा था तो मुझे इसमें क्रिश के फर्स्ट लुक का थोड़ा थोड़ा ग्लिम्स नजर आ रहा था। हालांकि दोनों का कॉन्सेप्ट पूरी तरह से अलग है। अब थोड़ा और डिटेल में जाए तो Teaser के शुरुआत में हरे भरे पहाड़ और झरना आंखों को एक अलग ही सुकून देता है और बाहुबली की याद भी। और cut to next scene hero की जबरदस्त वाली एंट्री। अब यहाँ कुछ पर्टिकुलर चीजों पर फोकस किया गया है, जिसमें अपने सुपर हीरो ने हाथ में पकड़ा है गुल्लेल, स्लिंग शॉट, एंड हो सकता है कि अपना सुपर हीरो स्लिंग शॉट का मास्टर हो। But cut to next scene गले में पहने हुए लॉकेट पर भी फोकस होता है, जिसमें बनी है सूरज की प्रतिमा, और इसी प्रतिमा को आप Hanuman के लोगो या नाम में भी देख सकते हो। यानी ये लॉकेट एक बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी साबित हो सकती है। And again cut to next scene हमें देखने को मिलता है एक पावर पंच, जिससे हमें अंदाजा हो सके कि कैरेक्टर में दम तो है। पर थोड़ा और ध्यान से देखे तो हमारे सुपर हीरो ने पहना है एक कड़ा जिस पर लिखा है जय श्री राम, वो भी Hindi में। इसका मतलब Hanumathu कैरेक्टर प्रभु श्री राम के भक्त दिखाए जाएंगे। और अगर आप उस पंच को थोड़ा और ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा कि जैसे ही पंच जमीन पर पड़ता है तो उसे और भी ज्यादा पावरफुल दिखाने के लिए वो लाल धागे वाला ब्रेसलेट भी ऊपर चला जाता है और हाथ के छोटे छोटे बाल भी उड़ने लगते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर Teaser में ही इतनी बारीकियों का ध्यान रखा गया है तो Trailer और मूवी देखने में डेफिनेटली बड़ा मजा आने वाला है। और लास्ट में एक ऐसी जगह दिखाई जाती है जहां शायद कुछ मैजिकल स्टोन या तिलस्मी पत्थर वगैरह रखा गया हो, जो रेड स्टोन हमें Hanuman के नाम में भी दिखाई देता है। Now I am eagerly waiting for the long trailer, ताकि और भी डिटेल्स के बारे में पता चले। और वैसे भी ये फिल्म अक्रॉस इंडिया रिलीज की जाएंगी पांच लैंग्वेजेस में, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ा, मलयालम और Hindi में। सो करते हैं इंतजार। अगर आपने Teaser नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देखिएगा जरूर। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।